सो, जैसे कि आपको मालूम है कि इस चैनल पे आपको OnePlus से रिलेटेड हर एक वीडियो आपको मैं देते रहता हूँ। सो फाइनली यहाँ पे जो है OnePlus Nord CE 3 Lite 5G यानी इस डिवाइस में New update गाइस आ चुका है। अगर आपको मिला है तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो पे ये देखेंगे कि ये अपडेट जो आया है कितना साइज का आया है और क्या क्या Changes हमें इस अपडेट पे देखने को मिलेगा। सो अगर आपके पास भी OnePlus Nord CE 3 Lite जो है सो चैनल को SUBSCRIBE करके जरूर रख लेना एंड इस वीडियो को फुल देखने के बाद एक लाइक तो जरूर कर देना। सो गाइस जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिला, देख सकते हैं ये है OxygenOS 14 एंड ऑफिशियल अपडेट आया हुआ है। एंड साइज का अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है 921.70 MB का ये जो है अपडेट आया हुआ है OnePlus Nord CE 3 Lite 5G में। एंड यहाँ पे अगर आप जो है Changes का अगर बात कर रहे हैं तो क्या Changes देखने को मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ फोन का जो है security System है उस चीज को यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया गया है और बैटरी परफॉर्मेंस आपको बेस्ट देखने को मिलेगा इस अपडेट में। और फोन का जो है यहाँ पे परफॉर्मेंस है उस चीज को ये भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया गया है। सो ये जो अपडेट आपको देखने को मिल रहा है ये आपको इंस्टॉल करने के लिए फोन का जो है सेटिंग है वहां पे आना है, अबाउट वाला सेक्शन पे आके वहां से आपको अपडेट करने का कोशिश करना है। ओके, अगर आप जो है यहाँ पे दूसरा एप्लीकेशन से इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करना है। जो ऑफिशियल अपडेट आ रहा है आपका साइट पे, आपके फ़ोन के सेटिंग से, वहीं से आपको अपने फ़ोन पे ये New update इंस्टॉल करना चाहिए। तो ये जो अपडेट आपको देखने को मिल रहा है गाइस, सो यहाँ पे आपके फ़ोन पे कितना साइज का आ रहा है वो कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड यहाँ पे ये अपडेट अगर आपको मिला है या नहीं कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अगर मिला है तो कितना साइज का आया है ज़रूर कमेंट करना, क्योंकि कुछ लोगों के यहाँ पे फ़ोन पे जो है इससे ज़्यादा अपडेट यहाँ पे साइज जो है देखने को मिल रहा है एंड किसी के जो है अपडेट में कुछ कम यहाँ पे साइज जो है देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे आप आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल वाला बटन पे क्लिक करोगे आपके फ़ोन पे वो इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। ओके, उसके बाद एक्सट्रैक्टिंग होगा, वो आपको कंप्लीट होने देना है। ये इंटरनेट कनेक्शन आपको अच्छा रखना है, बस जस्ट आपका यहाँ पे इतना जो है साइज का ही लेगा, यानी एमबी आपके फ़ोन पे रहना है। उसके बाद ये आसानी से इंस्टॉल हो जाएगा। सो आपके फ़ोन पे कितना साइज का ये अपडेट आया हुआ है कमेंट करके ज़रूर बताना, आपको मिला है या नहीं कमेंट करके ज़रूर बता देना, क्योंकि जो है अगर नहीं मिला है तो फ़ोन को एक बार रिबूट रिस्टार्ट करके देखना। एंड अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद सो कमेंट करोगे तो उसका सोल्यूशन मैं देने का कोशिश करूंगा। चैनल को SUBSCRIBE जरूर करके रखना इसी तरह टिप्स एंड ट्रिक के लिए।